C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए सामाजिक विज्ञान की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Loktantrik राजनीति। वाचिका हैं प्रियंका।
Ek chitthi Apke naam। प्रिय शिक्षक और अभिभावक, शायद आपने अपने छात्र छात्राओं या बच्चों को कहते सुना हो कि नागरिक शास्त्र बड़ा बोरिंग है। हो सकता है आपको भी लगता हो कि उनकी बात में दम है। अपने देश में नागरिक शास्त्र के पाठ्यक्रम में शासन की संस्थाओं की जानकारी पर जोर रहा है। पाठ्यपुस्तकों में संवैधानिक कानूनी पेचीदगियों के नीरस और उबाऊ ब्यौरे भरे रहते हैं। जाहिर है, ऐसे में बच्चा जो कुछ अपने वास्तविक जीवन में देखता है और जो बातें किताबों में पढ़ता है, उनके बीच कोई तालमेल नहीं बिठा पाता। शायद इसी कारण हमारे किशोर किशोरियों में नागरिक शास्त्र की पढ़ाई बोरिंग लगती है, जबकि वास्तव में स्थिति यह है कि हमारे देश के नागरिकों की राजनीति में भागीदारी और रुचि बहुत गहरी है। मौजूदा किताब इस स्थिति को बदलने की दिशा में एक कोशिश है। इस बदलाव की प्रेरणा मिली राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 से। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या ने इस बुनियादी बदलाव की जमीन तैयार की। इस पुस्तक की प्रस्तावना स्वयं राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के निदेशक ने लिखी है। प्रस्तावना का जोर नागरिक शास्त्र के पुराने पाठ्यक्रमों को पूरी तरह बदलने पर है। प्रस्तावना में नई पाठ्यचर्या की सोच और दर्शन को स्पष्ट किया गया है। विषय का नाम नागरिक शास्त्र से बदलकर राजनीति विज्ञान रखा गया है। नाम का यह बदलाव नजरिए के बदलाव को भी जाहिर करता है। नया पाठ्यक्रम यह मानकर चलता है कि इस स्तर के छात्र छात्राओं को राजनीति की कच्ची पक्की कुछ ना कुछ जानकारी है। जरूरत है इस जानकारी को और मजबूत करने की और उनकी समझ को मांझने की। इसी के अनुरूप कक्षा 9 और 10 के विद्यार्थियों का राजनीति के अलग-अलग पहलुओं से परिचय कराया जाएगा। परिचय कराने की इस, इस कोशिश में लोकतंत्र वह झरोखा है जिससे वे राजनीति के सिद्धांत और हकीकत को देख पाएँगे। इस पुस्तक के सहारे आप अपने विद्यार्थियों को लोकतंत्र की दुनिया की सैर कराने ले जा रहे हैं।
पहले आप इन्हें जल्दी-जल्दी से कुछ कथाएँ सुनाएँगे। एक बार विद्यार्थी के मन में लोकतंत्र का बोध और भाव घर कर जाए तो आप उससे कुछ गहरे सवाल भी पूछ सकते हैं कि लोकतंत्र क्या है? लोकतंत्र ही क्यों? एक बार विद्यार्थी इन सवालों से दो चार होना शुरू कर दें तो आप उसे संविधान का नक्शा दिखा सकते हैं। संविधान क्या है? ये क्यों और कैसे बनता है? जैसी बातों की जानकारी विद्यार्थियों को लोकतांत्रिक राजनीति के तीन पहलुओं, यानी चुनाव, संस्थागत ढांचा और अधिकारों तक पहुँचा देगी। आपको इस यात्रा में अनेक विवादग्रस्त मुद्दों का भी सामना करना पड़ सकता है। यहाँ हमारी मंशा विद्यार्थियों पर किसी बनी बनाई धारणा को लादना नहीं है। कोशिश यही है कि उनकी खुद अपने बूते सोचने की आदत और क्षमता को बढ़ावा दिया जाए। इस किताब का उद्देश्य राजनीति की इस सैर को विद्यार्थियों के लिए मज़ेदार बनाना और उनके मार्गदर्शन में आपकी सहायता करना है। यह किताब सिर्फ़ सूचना नहीं देती, यह उन्हें खुद सोचने के लिए उकसाती है। यह किताब सवालों के ज़रिए विद्यार्थियों से हेल मेल करती है, कथाओं और तस्वीरों से उनका मनोरंजन करती है और कार्टूनों के ज़रिए गुदगुदाती है। आपने स्वयं अनुभव किया होगा कि सूझबूझ से भरा कोई एक सवाल या झकझोरने वाला कोई एक कार्टून भी किसी छात्र छात्रा की कल्पना और विचारों को पंख लगा सकता है। ऐसी बहुत सी चीज़ों को इस किताब में जुटाने की कोशिश की गई है। विद्यार्थियों की प्रगति को परखने और उन्हें विभिन्न गतिविधियों में शामिल करने में यह किताब आपकी भी मदद करती है। इन सारी विशेषताओं को एक जगह समेटने की कोशिश में ही किताब का आकार थोड़ा बढ़ गया है, या यूँ कहें कि सूचनाओं के बोझ को कम करने के कारण ही इस पुस्तक में कुछ पन्ने बढ़ गए हैं। आगे के पन्नों पर इस किताब का उपयोग कैसे करें, शीर्षक से जानकारी दी गई है। इसे ज़रूर पढ़ें। इससे आपको पुस्तक का उपयोग करने में मदद मिलेगी। यह यात्रा कक्षा 10 की पाठ्यपुस्तक में भी जारी रहेगी। कक्षा 10 की पुस्तक में ज़ोर लोकतंत्र और राजकाज की प्रक्रियाओं पर रहेगा। हमें उम्मीद है कि लोकतंत्र की इस सैर से विद्यार्थी राजनीति को ज़्यादा सावधानी से समझ सकेंगे और यह पुस्तक उन्हें सक्रिय भागीदारी वाला नागरिक बनाने में मददगार साबित होगी।
हमारी यह उम्मीद आपके दम पर है। इसी कारण यह किताब आपसे कुछ ज़्यादा की अपेक्षा रखती है। संभव है नए नाम, घटना और जगहों के बारे में आपको ज़्यादा खोजबीन करनी पड़े। आपको ऐसे सवालों का भी सामना करना पड़ सकता है जिसके जवाब यह किताब ना दे। जब हम राजनीति की चर्चा करते हैं तो भावनाओं को उत्तेजित करने वाली बहसें उठती ही हैं। संवेदनशील मुद्दों पर उठी इन बहसों के दौरान आपको विद्यार्थियों को संभालना है। जब आपको ऊब या चिढ़ होने लगे तो एक बात पर गौर कीजिए। अगर विद्यार्थी कोई ऐसा सवाल पूछे जिसका जवाब देने में आपको कठिनाई हो, ऐसी सूचनाएँ मांगे जिन्हें तलाशना मुश्किल हो, या ऐसी बात कहे जो आपको नहीं जंचती हो, तो इसे अपनी कमी या असफलता ना माने। दरअसल एक शिक्षक या अभिभावक के रूप में यह आपकी सफलता की निशानी भी हो सकती है। छात्र छात्रा का सवाल करना उनके सीखने जानने की प्रक्रिया का ज़रूरी हिस्सा है। विद्यार्थी के रूप में भी और जागरूक नागरिक के रूप में भी। यह किताब इसी संभावना को पालने पोसने की कोशिश करती है। बोरिंग नागरिक शास्त्र के ठप्पे से छुटकारा पाने की इच्छा के चलते ही अपने देश में संभवतया पहली बार राजनीति शास्त्री, स्कूली शिक्षक और शिक्षा शास्त्रियों की एक टोली इस बात पर विचार करने के लिए एकजुट हुई कि अगली पीढ़ी को राजनीति की शिक्षा किस प्रकार मिले। पाठ्यपुस्तक निर्माण समिति नाम की इस टोली का ज़िक्र अगले पृष्ठ में किया गया है। इन सभी साथियों ने अपना बेशकीमती वक्त निकाला। अकादमिक व्यस्तता के बीच अचानक आ पड़े इस काम में अपनी विशेषज्ञता से मदद दी। NCERT के निदेशक प्रोफेसर कृष्ण कुमार ने न सिर्फ़ इस दिलचस्प काम में हम में से कई साथियों को मानो एक प्रकार से खींच कर लगाया, वरन काम के हर पायदान पर मदद भी दी। प्रोफेसर हरि वासुदेवन और प्रोफेसर गोपाल गुरु ने इस पहल की ठीक वैसी ही हिफाजत की जिसकी यह हकदार थी। Professor Mrinal Miri, professor JP Deshpande और राष्ट्रीय निगरानी समिति के शेष सदस्यों ने अपने मूल्यवान सुझावों और आलोचना से हमारा मार्गदर्शन किया। इस पहलकदमी ने अपने सफ़र में कई दोस्त बनाए। राजदूत George Harden, Arvind Sardana, Aditya Nigam, सुमन लता और चांदनी खंडूजा ने प्रारूप के अलग-अलग हिस्सों को पढ़ा और उपयोगी सुझाव दिए। कई अवसरों पर इस पाठ्यपुस्तक की तैयारी में विकासशील समाज अध्ययन पीठ के लोकनीति शोध कार्यक्रम तथा लोकनीति की टीम से मदद ली गई। प्रोफेसर पीटर डिसूजा और संजय कुमार ने हर स्तर पर पूरा सहयोग दिया। सबसे बड़ी बात यह है कि इस पहलकदमी को मूलगामी शिक्षा शास्त्र के लिए प्रतिबद्ध तीन युवा शिक्षा शास्त्रियों एलेक्स एम जॉर्ज, पंकज पुष्कर और मनीष जैन की अंतर्दृष्टि तथा ऊर्जा का साथ मिला। इन तीनों साथियों ने हमें सिखाया कि स्कूली शिक्षा की चुनौतियों के बारे में कैसे सोचना है। डिजाइनर अरुण दास और हिंदी संस्करण के डिजाइनर योगेश समदर्शी, कार्टूनिस्ट इरफान खान तथा कॉपी एडिटर सैयद अजहर एहसन ने इस पाठ्यपुस्तक के विचार को साकार करने में हमारी मदद की। यह पुस्तक मूलतः अंग्रेजी में लिखी गई थी। इसके हिंदी अनुवाद के बारे में हमें यह चिंता थी कि यह सामान्य अनुवाद की तरह बोझिल ना हो जाए। हम यह भी चाहते थे कि हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के पास जो पाठ्यपुस्तक पहुँचे, वह गुणवत्ता के मामले में आगे के लिए नए रास्ते दिखाए। अरविंद मोहन ने एक सहज और सरल अनुवाद करने का बीड़ा उठाया और इसे बहुत कम समय में पूरा कर दिखाया। इस अनुवाद की मूल प्रति की एक-एक पंक्ति से मिलान करना और भाषा को और भी सहज बनाना कोई आसान काम नहीं था। यह काम अद्भुत लगन से चंदन श्रीवास्तव ने किया। लेकिन अगर यह पुस्तक आपके हाथ पहुँच रही है तो पंकज पुष्कर के अथक प्रयास के चलते। उन्होंने इस पूरी प्रक्रिया की हर कड़ी को एक दूसरे से जोड़ा और हर स्तर पर गुणवत्ता पर निगाह रखी। हमें पूरी उम्मीद है कि आपको और विद्यार्थियों को यह पुस्तक रुचिकर लगेगी। शायद ऐसा भी हो कि आप राजनीति को कुछ मूल्यवान चीज मानने लगें, एक ऐसी चीज जिसे ज्यादा गंभीरता से लेने की जरूरत है, जिसके अध्ययन की जरूरत है। हमें आपकी प्रतिक्रियाओं की प्रतीक्षा रहेगी। के सी सूरी सलाहकार और योगेंद्र यादव सुहास पलशीकर मुख्य सलाहकार। अभी आप सुन रहे थे सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम के अंतर्गत ध्वनि पाठ्यपुस्तक Loktantrik राजनीति, वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.